नमस्कारम, मैं हूँ योगी नित्य और आज मैं आगको हर्निया के विशे में बताऊंगा कि हर्निया है क्या और जब हम समझ जाते हैं किसी प्रॉलम को कि ये है क्या तो फिर इसके बारे में अच्छे से इलाज भी हमें खोद भी दिखाई देने लग जाता है सबसे पहले तो ये समझना है कि जब हमारे शुरेर में प्राण वायू कम हो जाती है शरीर में weakness आजाती है या जिनको शुरू से ही जन्म से ही बच्पन से ही weakness रहती है muscles का विकास नहीं होता अच्छे से या विकास करवाते नहीं हम वयाम नहीं करते हैं, जिंदगी में कभी कोई वयाम नहीं करते हैं या बहुत जादा करी लोग वयाम कर लेते हैं बहुत जादा जटके मार लेते हैं शरीर को इतना खराब कर लेते हैं इतनी जादा एक्जर्ट कर लेते हैं बाडी इन सबस्टितियों में या कई बार शरीर इतना होता ही कमजोर है इतना या इतना मोटापा होता है श्रीर में कि इन सम्स्रतियों में श्रीर ना जादा पतला अचा है ना जादा मोटा अचा है तो होता क्या है, मसल्स जब वीक होंगे, डाइट की कम्जूर कमी की वज़ा से, बे टाइम खाना, गलत अहार खाना, जो चीजे नहीं खाने लाएंगे, वो खाना, जो जिससे ताकत मिलनी है, जंदगी में कभी सबजियों को हाथ ना लगाना, के लोग बच्चे करते हैं, सब समस्या हरनिया की आजाती है, मसल्स वीक हो जाते हैं, क्योंकि गर्बावस्था के गरान, मसल्स ठोड़े स्ट्रेच होते हैं, और मसल्स फ्लेक्सिबल भी वोने जरूरी है, ऐसा वो नहीं हो पाता है, इसलिए उनको शिकायत हो जाती है, सिजेरियन के बाद, अच्छे से स् समस्या ही, जैसे कईयों को हरनिया भी कितने तरह का होता है, एक तो यहां से फूड पाइप थोड़ी उपर आ जाती है, वो खिच जाती है, तो वो उसको बोलते है हायटस हरनिया, हायटस हरनिया में फूड पाइप थोड़ी उपर आ गी, उससे फिर ऐसी डिटी रहने लग जाती है, खट्टे मुँ में पानी आने लग जाता है, ये एक तरह का हर्णिया हो गया, फिर मल जो पुरुशों में अंड कोश के थैली में आत उतर जाती है, इंग्वाइनल हर्णिया बोल देते हैं उसको, ये भी कई इसके कारण है, हलाकि हर्णिया में लंगोट बांध के रखने का विधान हैं, तो लंगोट भी अच्छा है, उन सब सितियों में पुरुशों को बहुत फायदा करता है वो, लंगोट बांधने की विधा, परंपरा काफी पुरानी हैं, अखाडों में पहलवानी करते हैं लंगोट बांधने से भी ये हर्णिया में अराम मिलता है पुरुशों के जो अंड कोश की जो हर्णिया है, और फिर बहुत बड़ा एक आथों का गुच्छा यहां से बाहर दिखाई देने लग जाता है, हलाकि मसल्स फटते हैं, मसल्स टियर होते हैं, आथ बाहर निकलती है, मास तो वैसे का वैसे ही रहता है, मास तो कहीं नहीं ज लेट जाने से अंदर चले जाती है, फिर बाहर आ जाती है, कहीं की पकी बाहर रहती है, यह भी अपनी अपनी स्थिती है, हर किसी के अपना केस है, आप यह नहीं कह सकते हैं, कहीं को पेन बहुत होती है, कहीं को पेन नहीं करता है, तो जिनको बहुत पेन है, बहुत एक्से कि पेन उपेन है उनको योग में यह आना का करने नहीं करने चाहिए गपतें हैं कि अलुज़ कोक् २ू अबOkayla सुनो और मेरे पिछे लग पढ़ो औओ यह भी आपको पेन नहीं हो रही है यह आपको लग रहा है कि मैं काफी सालों से इसे महसन rights कर रहा हूं लेकिन कोई दिक्कत नहीं है यह चोटी दिक्कत है थोड़ी वह दिक्कत तो आपको मैं आने वाले समय में योग का क्रम आहार का, डाइट का और यह सब आयरुवेद का एकुप्रेशर में बहुत इसका मदद मिल जाती इससे यह आपको बताऊंगा फिलहाल आप समझ लीजिए जैसे हर्निया, यह मैंने दो-तिन तरह का बताया अंबलीकल हर्निया, पेट बहर आगे आंते बहर आगई, इंगवाइनल हर्निया हाइटस हर्निया, ऐसे कई तरह का हर्निया है आपको विशेश यही समझना है कि यह कोई बिमारी नहीं है यह एक फॉल्ट है, मेकैनिकल फॉल्ट है यानि एक जैसे मसल फट गए, तो आपनी जगह से बाहर आ गई अब इसमें आपको यह एक बार समझ में आ गया न यह होता क्यूं है, मैंने बता दिया कि शरीर में मसल्स में इतना स्ट्रेंथ नहीं रही या बोडी में प्रान उर्जा कम है जीवन उर्जा कम है खुराक अची नहीं लेते हैं या कई बार करते हम क्या है जादा हमारा व्यान ही ऐसा होता है डे का रूटीन ही ऐसा होता है यह तो बिलकुल ये थार्जिक कोई काम नहीं करेंगे या इतना हम मेहनत करते हैं इतना वजन उठाते हैं, जटके मारते हैं कई बार जिम में जाते हैं लोग तो पहले ही दिन से ऐसा वेट लगाना शुरू कर दिया या ऐसा कोई जी चीज एक पहले ही दसवी सीड़ी पर पाउं रखेंगे तो आप गलत कर रहे हैं हर चीज का दीरे-दीरे रियाज बढ़ाईए आप पहले दिन अगर सब करने लग जाएंगे हर चीज या कियों कोई किसी चीज को देखते हैं वर्क आउट की वीडियो देखते हैं उसको देखे बड़ा शौका जाता है फिर लगातार करेंगे फिर बाद में उससे भी कली बार या मैंने देखा है जादा तर जिल लोग पिशाव रोकते हैं भूख प्यास रोकते हैं पिशाव आ रखा है मोशन पेट साफ होने की तलब लगी हुई है लेकिन जाएंगे नहीं कियों मैं थोड़ देर काम कर लूँ मैं थोड़ दे टीवी का एक सीरियल का सीन दे रही हूँ तो ये पूरा हो फिर ही जाओं ऐसा न करिए उसमें भी आँटों पे मसद पे जोर पड़ता है तो कमजोर व्यक्ति को जहल नहीं पाएंगे मसद कमजोर व्यक्ति के स्वस्त व्यक्ति तो कई बार जहल भी लेता है हमारे आपके जैसा लेकिन जो विचारा विमार होगा जिसके मसद में जानी नहीं है परानी नहीं है तो वो विचारा नहीं जहल पाएगा इस तरह से भूक प्यास छीकते हैं जोर से तो पूरा खुद अपनी तरफ से बनावटी घंग से इतनी जोर लगा के सिर मारेंगे तो वो गलत है आपको इस चीजों में ध्यान रखना है आपने नहीं तो छीक दबानी ही है दबा लेते हैं करी लोग ऐसे करके आने नहीं देंगे उसको हर बार ऐसे करेंगे ऐसे में भी फिर शरीर जो है वो उसका सारा लोड आपके मसल्स पर आता है आपको यह जीजे बड़ी ध्यान से समझनी है खड़े होके पानी नहीं पीना है खड़े होके पानी पीने से भी हो जाता है खड़े होके आप कई बार जैसे ज़्यादा टाइम जो लोग खड़ी रहते हैं और खड़े-खड़े खाते हैं इन समसे बड़ा कारण है कारण कोई कमी थोड़ी है यह समझ लो एक बार हर्मिया कोई बिमारी नहीं है और इसका इलाज क्या है आपके श्रीर में ज़्यादा से ज़्यादा प्रान ज़्यादा अच्छा लेना है दूदा दी नहीं चूना जा लेंगे उसमें अश्वगंदा काम आ जाएगा अश्वगंदा मसल्स को स्ट्रेंथ देगा फिर कुछ ऐसे व्यां मैंकू प्रिशर में बताऊंगा कि जिसको करके आपको लगेगा कि वह मेरे मसल्स अब बिल्ड का शेट में आने लग गया है यह आज समझ लीजिए आज इतना ही नमस्कार में